Hello friends, welcome back to study with Gyan Prakash. आइए स्टार्ट करते हैं 5 और 6 जुलाई के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किसने British F one grand prix को जीत लिया है? तो हाल ही में British F one formula one grand prix का आयोजन हुआ और इसको जीता है सर्जियो सैंज ने, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन भी करेक्ट है। ये नाम आप पहली बार सुन रहे होंगे, क्यों? क्योंकि कार्लोस सैंज ने पहली बार ही कोई ग्रैंड प्रिक्स को जीता है। तो ये हैं कार्लोस सैंज और ये फेरारी के ड्राइवर हैं, स्पेन के रहने वाले हैं, तो याद रखना। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके लिए, क्योंकि एग्जाम में ये प्रश्न आने की संभावना बन रही है। क्यों? क्योंकि British F one grand prix को पहली बार जीता है कार्लोस सैंज ने। और 2022 में अब तक कुल मिला के देखा जाए तो लगभग 10 ग्रैंड प्रिक्स का आयोजन हो चुका है। तो एक बार इसका रिवीजन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि उसको आप एक, एक बार फिर से रिवाइज कर लें, क्योंकि एग्जाम में इससे एक क्वेश्चन आपके लिए बनता है। तो आइए रिवीजन करते हैं। देखिए अभी हाल ही में बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2022 को जीता है चार्ल्स लेक्लर ने, जो कि फरारी के ड्राइवर हैं। याद रखना बहरीन ग्रैंड प्रिक्स जो था ये 2022 का पहला ग्रैंड प्रिक्स था। इसके बाद सऊदी अरब ग्रैंड प्रिक्स आता है 2022, किसने जीता? मैक्स वर्स्टेपन ने, रेडबुल के ड्राइवर हैं। फिर ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स हुआ आयोजन किस, और इसको जीता है चार्ल्स लेक्लर ने। एमालिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स 2022 का आयोजन हुआ, किसने जीता? मैक्स वर्स्टेपन ने। मियामी ग्रैंड प्रिक्स 2022 का आयोजन हुआ, किसने जीता? मैक्स वर्स्टेपन ने। स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 का आयोजन हुआ, किसने जीता? मैक्स वर्स्टेपन ने। मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2022 किसने जीता? सर्जियो पेरेज ने, रेडबुल के ड्राइवर हैं। इसके बाद कनाडियन ग्रैंड प्रिक्स 2022 किसने जीता? मैक्स वर्स्टेपन ने। अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स हुआ, किसने जीता? मैक्स वर्स्टेपन ने। और फिर ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 का आयोजन हुआ, किसने जीता? कार्लोस सैंज ने। तो 2022 में अब तक कुल 10 ग्रैंड प्रिक्स का आयोजन हो चुका है। इसमें अगर आप देखेंगे देखेंगे तो मैक्स वर्स्टेपन के नाम की बारंबारता आपको यहाँ पर दिखाई देगी। मैक्सिमम जो ग्रैंड प्रिक्स है वो जीते हैं मैक्स वर्स्टेपन ने। और याद रखना मैक्स वर्स्टेपन जो हैं ये रेडबुल के ड्राइवर हैं, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो पहला ग्रैंड प्रिक्स हुआ था बहरीन, उसको जीता था चार्ल्स लेक्लर ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं। नाइट फ्रैंक द्वारा जारी एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक 2021 में कौन सा भारतीय शहर टॉप पर है? नाइट फ्रैंक के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक 2021, इसमें मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद और बेंगलुरु में सबसे अच्छा शहर माना गया है, टॉप पर माना गया है कौन सा? बेंगलुरु। यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी करेक्ट है। अगर ऑल ओवर लिस्ट देखेंगे तो इसमें बेंगलुरु जो है वो चौदहवें स्थान पर है, लेकिन भारत में तो ये पहले स्थान पर है। और कोई भी इंडेक्स जो होता है उसको कुछ खास पैमानों पर जारी किया जाता है। तो ये जो इंडेक्स जारी हुआ है एशिया प्रशांत स्थिरता सूचकांक, इसके लिए शहरीकरण, कार्बन उत्सर्जन, जलवायु जोखिम को आधार बनाया गया है। टॉप ट्वेंटी में भारत के चार शहर हैं, मुंबई है, दिल्ली है, हैदराबाद है और बेंगलुरु है। और शीर्ष पर है सिंगापुर, दूसरे स्थान पर है सिडनी, तीसरे स्थान पर है वेलिंगटन। तो ये याद रखना, पहले स्थान पर आता है इसमें सिंगापुर। हाल ही में मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब किसने जीता है? अच्छा देखो, एक बात याद रखना, कंफ्यूज मत होना। मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 का खिताब जीता है खुशी पटेल ने, और मिस इंडिया वर्ल्ड का खिताब जीता है किसने? सिनी शेट्टी ने। तो क्वेश्चन का ऑप्शन बी करेक्ट है। ये हैं सिनी शेट्टी और ये बन गई हैं मिस इंडिया वर्ल्ड 2022। कहाँ की रहने वाली हैं? कर्नाटक की। कहाँ पर जन्म हुआ था? महाराष्ट्र में। तो VLCC Femina Miss India World के ग्रैंड प्रिक्स फिनाले का आयोजन कहाँ पर हुआ? मुंबई में हुआ। और 2021 में जो मिस इंडिया वर्ल्ड बनी थी उनका नाम था मानसा वाराणसी। तो सिनी शेट्टी को जो ताज पहनाया किसने पहनाया? मानसा वाराणसी ने पहनाया। 2022 में ये मिस इंडिया वर्ल्ड का अट्ठावनवां संस्करण था जो कि आयोजित किया गया। राजस्थान की Rubal Shekhawat Femina Miss India 2022 की फर्स्ट रनर अप रही हैं। अच्छा, एक प्रश्न एग्जाम में अक्सर पूछा जा रहा है हरनाज संधू के बारे में कि वो किस क्रम की मिस यूनिवर्स बनी है, तो याद रखना सत्तरवें क्रम की हैं। फिर देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में कहां पर पांचवें वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन जीएफटीसी का उद्घाटन किया गया है? पांचवें वैश्विक फिल्म पर्यटन सम्मेलन का आयोजन किया गया अभी हाल ही में कहां पर? तो इसका आयोजन हो जाएगा कहां पर बताओ? इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी कि मुंबई में। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट है। और इसका उद्घाटन किसने किया? मुख्तार अब्बास नकवी ने, जो कि हमारे अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री हैं। और इस आयोजन का जो उद्देश्य था वो क्या था? फिल्मों के माध्यम से पर्यटन को बढ़ावा देना, यानी कि पर्यटन के जो स्थान है उनको फिल्मों में दिखाया जाएगा ताकि वहाँ पर जो पर्यटक हैं वो आएँ, तो प्रमोशन करना। अच्छा, एक फैक्ट मैं आपको बताता हूँ, पता नहीं आपको पता है कि नहीं पता है। एक फिल्म आई थी बहुत पहले, मनोज कुमार की फिल्म थी उपकार, नाम आपने जरूर सुना होगा, मेरे देश की धरती सोना उगले, बहुत ही मशहूर गाना हुआ था। तो उपकार फिल्म के लिए तत्कालीन जो हमारे प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री ने कहा था कि इस फिल्म के माध्यम से, इस फिल्म के लिए जो प्रेरणा मिली थी वो लाल बहादुर शास्त्री जी से ही मिली थी। और ये भी था कि जय जवान जय किसान जो उनका नारा था उसको इस फिल्म के माध्यम से प्रमोट किया गया था। उपकार अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा, कभी वक्त मिले तो यूट्यूब पर तो बिल्कुल फ्री में उपलब्ध है, आपको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है ओटीटी पे जाके। हाल ही में autonomous flying wing technology demonstrator की पहली उड़ान का सफल परीक्षण किसने किया है? Autonomous flying wing technology demonstrator की पहली उड़ान का सफल परीक्षण किया गया है डीआरडीओ के द्वारा। मैंने कई बार आपको बताया है, फिर से बताता हूँ। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में, और इसी साल नासा की स्थापना भी हुई थी अमेरिका में, याद रखना। तो यहाँ पर देखिए ये जो प्रोजेक्ट है autonomous flying wing technology demonstrator, ये क्या है? तो देखो ये बिना पायलट का पहला फाइटर एयरक्राफ्ट है, ऐसा एयरक्राफ्ट जिसमें पायलट नहीं होगा। और इसका जो परीक्षण है वो कहाँ से किया गया? कर्नाटक के चित्रदुर्ग से। फिर देखिए अगला क्वेश्चन, जुलाई 2022 में किसने Microsoft partner of the year award 2022 जीता है? माइक्रोसॉफ्ट का पार्टनर ऑफ द ईयर बना है एचसीएल टेक्नोलॉजीज। क्वेश्चन का ऑप्शन बी करेक्ट है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि एचसीएल टेक्नोलॉजी का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो देखो हेडक्वार्टर इसका है नोएडा में। स्थापना कब हुई थी? 1991 में हुई थी। अब ये बता दो कि इसके हेड कौन है? तो वर्तमान में नोएडा का जो मतलब नोएडा में तो हेडक्वार्टर है, लेकिन एचसीएल टेक्नोलॉजीज की जो हेड हैं वो हैं सी विजय कुमार। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना ने कहां पर सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन किया? सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन अभी हाल ही में किया गया था, कहां पर? तो देखो जो ऑप्शन है उसमें सही जवाब है जोधपुर, राजस्थान। ऑप्शन ए आपका यहाँ पर करेक्ट है। तो भारतीय सेना के डेजर्ट कोर ने जोधपुर में सीमा और तटीय सुरक्षा पर मंथन के लिए आयोजन किया है सुरक्षा मंथन 2022 का। ब्रिटेन की संसद ने किस भारतीय महिला को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है? जब कोरोना भारत में फैल रहा था बहुत तेजी से, उस समय आयुर्वेद के माध्यम से इसको कंट्रोल करने की बात कही गई थी तनुजा नेसारी के द्वारा, जिन्हें ब्रिटेन की संसद ने आयुर्वेद रत्न पुरस्कार 2022 से सम्मानित भी किया है। तो ये हैं तनुजा नेसारी, आप तस्वीर देख सकते हैं। और ये अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान ए आई आई ए की निदेशक हैं, तो ये आपको याद रखना है। किस भारतीय महारत्न कंपनी को वर्ष 2022 में सर्वाधिक पसंदीदा कार्यस्थल के रूप में मान्यता प्रदान की गई है?
भारतीय महारत्न कंपनी है। 2022 में सर्वाधिक पसंदीदा कार्यस्थल के रूप में मान्यता दी गई है। ये है एनटीपीसी, राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम लिमिटेड, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। इसको कहते हैं NTPC, national thermal power corporation limited. Bharat की सबसे बड़ी बिजली उत्पादन कंपनी है ये और महारत्न कंपनी है। स्थापना हुई थी 7 नवंबर 1975 में। मुख्यालय नई दिल्ली में है। एमडी और सीईओ हैं गुरुदीप सिंह। हाल ही में किसने ऑपरेशन नार्कोस को स्टार्ट किया है? N A R C O S. इस ऑपरेशन को स्टार्ट किया गया है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा। ऑप्शन बी करेक्ट है। तो देखो, ये जो ऑपरेशन नार्कोस है ये नशीले पदार्थों की तस्करी को रोकने के लिए एक महीने तक चलाया गया आरपीएफ रेलवे सुरक्षा बल का अभियान था, जो कि जून महीने में चलाया गया था, जून 2022 में। फिर देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य की काई चटनी को जीआई रजिस्ट्री के लिए प्रस्तुत किया गया? काई चटनी के बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए। देखो जो काई चटनी होती है फ्रेंड्स, ये चींटियों से बनाई जाती है। चींटियों की एक विशेष प्रजाति है और उसी से तैयार की जाती है काई चटनी। और कहा यह जाता है कि ये जो चटनी है इसको खाने से भूख बढ़ती है, आंखों की रोशनी बढ़ती है, घुटने का दर्द दूर होता है और मतलब आप अमर भी हो सकते हैं। तो ये जो काई चटनी है ये ओडिशा में खाई जाती है। ओडिशा में एक जगह है मयूरभंज, तो मयूरभंज के जो आदिवासी होते हैं वो इस चींटी से बनी चटनी का प्रयोग करते हैं। तो ये एक खास प्रकार की वीवर चट वीवर चींटी होती है और इनकी विशेषता क्या होती है, ये अंडे के आकार के अपने घोंसले बनाती हैं और पत्तों से बने हुए ये जो घोंसले होते हैं इसकी भी विशेषता है। ये हवा कितनी भी तेज क्यों ना हो, हवा का सामना कर सकती है ये जो इनके जो घोंसले होते हैं। और कितना भी तेज बरसात क्यों ना हो जाए, इस घोंसले के अंदर पानी नहीं जा सकता है। तो उत्तम कोटि की ये टेलर होती हैं, कारीगर होती हैं। लेकिन जो आदिवासी होते हैं वो इनकी बना डालते हैं चटनी और चटनी बना के खा भी लेते हैं और लोगों को इसके फ़ायदे बनाकर खिला भी देते हैं। फिलहाल तो ओडिशा सरकार ने भी इस चटनी के जीआई टैग को पाने के लिए आवेदन कर दिया है। तो एनीवे, क्या सच्चाई है क्या नहीं मुझे तो नहीं पता है, लेकिन ये जो चटनी है अब प्रमोट हो रही है तो लोग खाएंगे भी। तो अच्छा, एक प्रश्न यहाँ पर एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि जो चींटी का डंक होता है उसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो याद रखना फॉर्मिक एसिड। और ये भी याद रखना कि जो फॉर्मिक एसिड है यही बिच्छू के डंक में भी होता है। बिच्छू के डंक में मात्रा ज़्यादा होती है तो आपको ज़्यादा कष्ट होता है, चींटी में मात्रा कम होती है तो कम कष्ट होता है। तो ये जो रेड वीवर चींटियाँ होती हैं इनका वैज्ञानिक नाम है ओकोफिला स्मार्गडिना और ये पूरे मयूरभंज में बहुतायत में पाई जाती हैं। ये मेजबान पेड़ों की पत्तियों से घोंसले का निर्माण करती हैं। तो बहुत मतलब क्या बताऊं इसके बारे में, बस यही कहना चाहूँगा कि प्रकृति की एक कारीगरी है और इंसान की भी एक कारीगरी ही कह लीजिए कि वो इन कारीगरों की भी चटनी बना डालता है। चलिए अगला क्वेश्चन होगा, जुलाई 2022 में मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ तो पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? आपके मन में आ रहा होगा ना कि महिला एकल का खिताब किसने जीता, वो भी बताऊंगा। पहले ये समझो कि मलेशिया का जो ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2022 हुआ, इसका पुरुष एकल मेल सिंगल्स का खिताब जीता है विक्टर एक्सेल्सन ने। विक्टर एक्सेल्सन, ये हैं विक्टर एक्सेल्सन, कहाँ के हैं? डेनमार्क। डेनमार्क को दुनिया की गौशाला भी कहा जाता है, आपको पता है कि नहीं? याद रखना, डेनमार्क को दुनिया की गौशाला कहा जाता है। और महिला एकल का खिताब जीता है थाईलैंड की इंतानोन ने। अच्छा, दो बैडमिंटन के कप होते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट, एक तो थॉमस कप, दूसरा उबेर कप। थॉमस कप को क्योंकि पहली बार भारत ने जीता है, किसको हराकर? इंडोनेशिया को हराकर। चौदह बार के चैंपियन इंडोनेशिया को हराकर भारत ने पहली बार थॉमस कप को जीता है। थॉमस कप महिलाओं के लिए और Uber cup, sorry Thomas cup पुरुषों के लिए और उबेर कप महिलाओं के बैडमिंटन टूर्नामेंट के लिए जाना जाता है और काफ़ी प्रतिष्ठा भी इसको प्राप्त है, वर्ल्ड कप के बराबर प्रतिष्ठा इसको मिलती है। उबेर कप किसने जीता था? साउथ कोरिया ने जीता था। किसको हराकर? चीन को हराकर। तो फिर आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि Hunar India future unicorn index 2022 के अनुसार भारत की स्टार्टअप राजधानी कौन सी है? स्टार्टअप राजधानी, सबसे ज़्यादा स्टार्टअप कहाँ पर हुए? बेंगलुरु में हुए। ऑप्शन डी करेक्ट है आपका। और ये जो रिपोर्ट आई है किसके द्वारा आई है? Hunar India future unicorn index 2022 के मुताबिक। तो स्टार्टअप क्या होते हैं और यूनिकॉर्न क्या होते हैं, दोनों बताता हूँ आपको। स्टार्टअप मतलब जैसे आपने ही कोई नया एक छोटा सा जो है बिजनेस स्टार्ट किया, कोई एक स्टार्टअप आपने शुरू कर दिया और धीरे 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 अगर आपका जो आपकी जो कंपनी है वो बढ़ने लगी, बढ़ते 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 एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा की हो गई, उसका जो मार्केट कैप है वो एक बिलियन डॉलर प्लस हो गया, तो वो हो गया यूनिकॉर्न। भारत का हाल ही में जो सौवां यूनिकॉर्न बना था वो बना था नियो बैंक ओपन, और पहला स्पोर्ट यूनिकॉर्न बना था Chennai super king, Chennai super king CSK. Global unicorn index भी आया था दिसंबर के महीने में 2021 के लिए। इसमें पहले स्थान पर था यूएसए, यानी कि सबसे ज़्यादा जो स्टार्टअप हुए हैं वो यूएसए में हुए हैं, यूनिकॉर्न स्टार्टअप कह लीजिए। दूसरे स्थान पर चीन और तीसरे स्थान पर है भारत। भारत ने किसको पीछे छोड़ा है? भारत ने यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ दिया है। तो ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2021 में पहले स्थान पर यूएसए है, भारत तीसरे स्थान पर है। चीन को छोड़ देते हैं।
चलो अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2022 के लिए राज्य रैंकिंग सूचकांक में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो देखो यहाँ पर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2022 जो जारी किया गया, इसमें ओडिशा ने इस कानून का पालन करने में सबसे अधिक प्रयास किया है और उपलब्धि भी हासिल की है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ओडिशा। अब देखो यहाँ पर ये मैप है और मैप देखते रहिए आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ओडिशा कहाँ पर है बताओ, दिमाग चलो फटाफट देखो। जैसे मैं जैसे कोई स्टेट आया करे ना, उसकी कल्पना तुरंत किया करो कि भारत का मैप में वो स्टेट कहाँ पर है, उसके पड़ोसी स्टेट कौन कौन से हैं। जैसे कि ये हो गया आपका उड़ीसा, आप यहाँ पर देखिए ये आपका उड़ीसा है, और उड़ीसा के पड़ोसी कौन कौन से हो गए, एक तो यहाँ पर हो गया आंध्रा हो गया, इधर हो गया छत्तीसगढ़, इधर हो गया झारखंड, इधर हो गया वेस्ट बंगाल। तो तुरंत आपके दिमाग में जो बॉर्डर है और जो लोकेशन है वो फ्लैश होना चाहिए। तो फिलहाल इस रैंक में पहले स्थान पर उड़ीसा है, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश है, तीसरे स्थान पर है आंध्र प्रदेश। किसने जारी किया? खाद्य और उपभोक्ता मामलों के मंत्री पीयूष गोयल ने। तो विशेष राज्यों की श्रेणी में पहले स्थान पर त्रिपुरा आया, दूसरे स्थान पर हिमाचल प्रदेश और तीसरे स्थान पर आया सिक्किम। तो बात हो रही है यहाँ पर ओडिशा की, तो ओडिशा से संबंधित एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, भारत की पहली चेस एकेडमी कहाँ खोली जाएगी? तो ये हैं आपके ऑप्शन और उत्तर भी तो मैंने आपको बता दिया है। तो फटाफट क्या लिखना है आपको नीचे भाई, उत्तर तो लिख डालो, ठीक है। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर सेशन अच्छा लगा है तो रिक्वेस्ट है लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करना मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़, और बेल आइकन को तो प्रेस कर ही लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल पर आपको मैं भेज दूंगा इसकी पीडीएफ, वहां से जाके डाउनलोड कर लीजिएगा। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।